कप्तान ने अतिरिक सुरक्षा के लिए डी पॉइंट लगाया है पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होने चाहिए यहाँ बहुती बढ़िया फील्डिंग, ऐसी फील्डिंग से टीम का आत्मबल बढ़ता रहेगा बहुत ही आकरामक बल्ले बाज है ये विशो क्रिकेट में अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए तेज गदी के गेन बाजों को काफी असानी से खेला इन्होंने गेन बाजी, बल्ले बाज शॉट खेलने को देख रहे हैं लेकिन गेन बल्ले से इश्ट ने करमा पारी दो रन का कॉल रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उंदर रही है दोने बल्ले बाजों के बीच गेंद को भेजा है हवाई यातर पे कोई टेंशन नहीं की कहा गिरेगी बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ थोड़ी सी बूंदा बांदी हवा में हो रही है आशा करते हैं कि कहीं यह मुसलाधार ना बन जाए इशा के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और यह चे रन फील्डिंग में परिवर्थन चलिए देखते हैं कि अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी बहती अच्छी थाल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में बढ़ी आरानी मुटीं दागेट्स दोनों ही बल्ले बाज पूरी लेमे और बड़े स्कोर पर उनकी नजर कप्तान को विकेट की यहां सक्त जरूरत ग्रोंपे पानी तो दिखनी शुरू हो गई है लगता है अमपायर्स जल्दी गेम बन करा देंगे बल्ले बाज की आँखें तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेन बाज के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं इस आकरामक फील के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां जिस तरह की शॉट पिच बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं यह गेन बाज अक्सर बले बाज बाज बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका फिल्डिंग में परिवर्दन यह एक ऐसे बले बाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे हवा में उठा तिया है और यह छे रन कोई मौका नहीं था वहां फिल्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे छक्का मार देंगे बल्ले बाज ने इस देन को पड़ा भी और जड़ा भी लगाया छक्का इनके तो बल्ले से सिर्फ चोके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे बल्ले बाज का बल्ला आग उगलता हुआ विस भोटक बल्ले बाजी गेन बाज को संकेत देते हुए जहां चाहूँगा वही मारूँगा बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉर्ट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठें इनिंग की आखरी बॉल ये रही आपके सामने पहली पारी के समापती लक्ष्यो सामने है और सलामी बल्ले बास